The salary जो बेसिक चल रहा है गाइज यहाँ पे फाइव स्टार कॉमी थर्ड का जो basic salary है पंद्रह सौ दिरहम होता है plus food accommodation and everything पच्चीस हज़ार के आसपास एंड कॉमी टू को थर्टी के आसपास होता है एंड कॉमी वन का thirty thirty five to forty के आसपास दुबई में अभी सैलरी चल रहा है।
Want to learn anything else about 5-star food preparation with the 5-star chefs? So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
आज काफ़ी दिन बाद वीडियो बनाना हो रहा है क्योंकि काफ़ी बीच में काफ़ी बिजी शेड्यूल चल रहा था, तो मैं आप लोगों को कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दे पा रहा था। बट लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ये है गाइस, अभी रमदान चल रहा है दुबई में। सो विज़िट वीज़ा अभी जितना अगर आप पोस्टपोन करोगे या अवॉइड करोगे it will be better for you, क्योंकि रीज़न ये है कि यहाँ पे काम थोड़ा स्लो होता है, काफ़ी लोगों के फास्टिंग होता है और uh, इस वजह से यहाँ पे काम थोड़ा स्लो होता है एंड ड्यूटी आवर्स रिड्यूस्ड होते हैं। तो सबको पता होता है कि रमज़ान में क्या सिचुएशन होने वाला है, तो स्टाफ हायरिंग पहले से ही हो जाती है। So at the moment staff hiring होती है बट बहुत रेयरली होती है। तो इस टाइम पे विजिट वीज़ा आप अगर अवॉइड करोगे so it will be good for you. और दूसरी चीज़ ये आ, मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ, थैंक यू सो मच इतना लव देने के लिए गाइज, इतना प्यार देने के लिए मेरी वीडियोस को। बट काफ़ी लोग मेरे को मैसेज कर रहे हैं जॉब के लिए। सो गाइज जैसे मैंने आपको बोला था, जो मेरा रेस्टोरेंट है, हाँ मैं अभी इटालियन कॉन्सेप्ट रेस्टोरेंट ओपन कर रहा हूँ दुबई के अंदर। तो जो हमारा जो रेस्टोरेंट है उसके जो इन्वेस्टर हैं वो सब इटालियन हैं, जो गेस्ट हैं इटालियन हैं। तो काफ़ी लोगों के मुझे मैसेजेस आ रहे हैं शेफ़ जॉब के लिए। तो ये पॉसिबिलिटीज़ कभी-कभी मेरे हाथ में नहीं होती है कि मैं और नेशनलिटीज़ को हायर करूं, क्योंकि वहाँ पे इटालियन स्पीकर का ज़रूरत होता है और बहुत ही रेयरली हमने इंडियन स्टाफ रखा है, बहुत रेयरली, मतलब point two percent five percent staff जो है इंडियन है, बाकी सब इटालियन स्पीकर है। द रीज़न इज़ यहाँ पे जो बिज़नेस डिमांड होती है वो उस तरह की होती है। सो, अगर आप सभी लोग, जैसे कोई इंडियन क्यूजीन में काम कर रहा है, कोई थाई क्यूजीन में काम कर रहा है, अगर वो मुझे बोल रहे हैं कि आप मेरे को इटालियन क्यूजीन में लगवा दो, सो ये पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि प्रैक्टिकली थाई का, इंडियंस का, चाइनीज़ का क्यूजीन कहीं और होता है and they definitely have to try on that particular areas. So ये था little bit update guide. Apart from that अभी दुबई में बहुत अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है गाइज, काफ़ी होटल्स ओपन हो रहे हैं, काफ़ी रेस्टोरेंट्स ओपन हो रहे हैं, लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटी। जिन लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है वो इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लो, क्योंकि मैं उसमें वीडियोस के साथ साथ फ़ोटोज़, फूड फ़ोटोज़, बहुत सारे अपडेट्स करता रहता हूँ, सो जिससे कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा अप टू डेट रहेंगे। सो गाइज़ एक चीज़ और मैं आपको बोलना चाहता हूँ, सैलरी से रिलेटेड भी काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किए हैं, तो सैलरी से रिलेटेड मैं आपको एक क्विक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ अगेन, क्योंकि मेरा ऑलरेडी एक वीडियो इस पर बनाया है, तो जिन लोगों ने मिस कर दिया है मैं भी रिकैप कर देता हूँ। द सैलरी जो बेसिक चल रहा है गाइज़ यहाँ पे फाइव स्टार होटल्स में कॉमीज़ का commis one two and third. So commis third का जो basic salary है पंद्रह सौ दिरहम होता है plus food accommodation and everything. पंद्रह सौ दिरहम मतलब आपका से पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार के आसपास एंड कॉमी टू को थर्टी के आसपास होता है एंड कॉमी वन का thirty thirty five to forty के आसपास दुबई में भी सैलरी चल रहा है।
Depend depend.
Company to company भी होता है, आप किस तरह की कंपनी में काम कर रहे हैं। Apart from that chef de partie का जो सैलरी है एक अच्छे फाइव स्टार होटल में अभी दुबई के अंदर चल रहा है अपना पचपन से पचास से साठ हज़ार के बीच में। Again it's depend on company but the average इतना ही है plus accommodation food and everything. यही अगर आप अगर एक शू शेफ़ हो तो शू शेफ़ का सैलरी रेंज एबव चला जाता है around one lakh. So guys ये सैलरी थी एक नॉर्मल रेंज की। अगर आपको इससे भी ज़्यादा सैलरी अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो then you need to move in the restaurants guys, chain of restaurant जिनका बहुत अच्छे ब्रांच हो, जिनका वर्ल्ड वाइड ब्रांच हो या फिर कोई सेलिब्रिटी का रेस्टोरेंट हो, इस तरीके के अगर रेस्टोरेंट्स में आप आते हो तो डेफिनेटली जो मैंने आपको सैलरी अभी बताई उसका मल्टीप्लाई थ्री कर लो, इतना आपको मिलेगा ही मिलेगा। बट उसमें एक रहता है आपको अकोमोडेशन नहीं रहता है, बहुत सारे लोग दे देते हैं बट मैक्सिमम रेस्टोरेंट दुबई में अकोमोडेशन नहीं देते हैं, सो आपको खुद का अकोमोडेशन अरेंज करना पड़ता है। सो, ये था क्विक अपडेट गाइज। सो आप अपनी कुकिंग पे फोकस करो। सबसे मेन चीज़ मैं ये बोलूँगा सारे शेफ़ लोगों के लिए, अगर आप कुकिंग पे फोकस करेंगे तो जॉब तो आपको आज या कल तो मिलनी ही है। सो गाइज मैंने काफ़ी वीडियोस आपके लिए अभी बैक टू बैक आने वाली हैं क्योंकि आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है। दुबई काफ़ी पैक चल रहा है और जो लोग यूएई और गल्फ़ कंट्रीज़ में डेफिनेटली जॉब देख रहे हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट you know knowledge मिल सकता है अराउंड क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। शायद मैंने काफ़ी लोग देखे हैं जो विजिट वीज़ा पर यहाँ पे आए हैं but they can not find the job. Reason बहुत बड़ा मैं आपको बताऊंगा उनको क्यों जॉब नहीं मिलता है और वो लोग क्या गलती कर देते हैं। सो गाइज पहली चीज़ मैं बोलूँगा, जो भी कॉलेज से निकलता है काफ़ी फ्रेशर है, अगर वो एकदम से अब्रॉड के लिए ट्राई कर रहे हैं, डायरेक्टली विजिट वीज़ा पे आ रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी टफ हो जाता है जॉब का मिलना। Because कोई भी अच्छा ब्रांड है, कोई भी अच्छी कंपनी बिना एक्सपीरियंस के एकदम से अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन बिना ही आ रहे हैं और वॉक इन में आ रहे हैं तो काफ़ी टफ हो जाता है लेने के लिए। सो बेटर है आप कुछ साल का एक्सपीरियंस या कुछ टाइम का experience low and then you look for the abroad. ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो आप लोगों को समझना है। अब्रॉड में जॉब मिलना, बहुत ज़्यादा सैलरी मिलना, ये बहुत जल्दी में नहीं होता है। इसके लिए पेशेंस लगता है, इसके लिए एक्सपीरियंस लगता है, आपका हैंड स्किल क्या है, ये सब चीज़ें देखने के बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये सब चीज़ें आपने कहाँ से पढ़ाई करी है, आपने किस किस प्रॉपर्टी से आपका एक्सपीरियंस है। तो जब तक आपका ये पूरा टोटल पैकेज आपके रिज्यूमे में नहीं आ जाता है, you can't expect higher salary and directly if you are coming in visit even Dubai, so it will be difficult to find job for you guys.
सो, सबसे पहली चीज़ मैं ये बताऊंगा, जो भी स्किल्ड जॉब में आते हैं, स्किल्ड जॉब हैं, और आप सबको पता है स्किल्ड जॉब क्या है हॉस्पिटैलिटी में, only kitchen, kitchen is the skilled job. तो हम लोगों के लिए, मैं मैं भी एक CHEF हूँ, सबको पता है। सो हम लोगों के लिए बहुत ईजी हो जाता है किसी और किसी भी कंट्री में जाने के लिए काफ़ी ईजी हो जाता है। Let's say Australia, Canada, New Zealand and Europe, even Gulf country. So skilled job में नेशनलिटीज़ का इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है जितना कि service, housekeeping and other departments में होता है। I know I respect those department also and वो लोगों के लिए भी काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, they growing very fast as well. But the thing is, मैं स्किल्ड जॉब की यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो जो लोग भी अब्रोड के लिए देख रहे हैं, for them is best kitchen. अगर आप किचन में आते हैं एंड किचन का काम सीखते हैं तो अब्रोड के लिए आपका ड्रीम काफ़ी जल्दी पूरा हो सकता है। एंड it's again depend आप कितना जल्दी काम सीखते हैं एंड किस होटल्स में काम सीखते हैं, आप किस बॉसेस के साथ काम करते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। अगर आप अच्छे बॉस के साथ काम कर रहे हैं, अच्छे CHEF के साथ काम कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपके ग्रो के चांसेस बहुत ज़्यादा जल्दी बढ़ जाते हैं। अगर आप नॉर्मल या फिर अच्छे बॉस के साथ काम नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए आगे बढ़ने की सीढ़ियाँ भी काफ़ी लिमिटेड रह जाते हैं। तो आपको देखना है आप किस जगह पे काम कर रहे हैं एंड ये आपके हाथ में नहीं है कि आपका बॉस कैसा है, बट ये चीज़ आपके हाथ में है कि आप खुद से कितना एफर्ट कर रहे हैं सीखने के लिए। सो, जो भी लोग अब्रोड के लिए देख रहे हैं जॉब, डेफिनेटली अगर वो हॉस्पिटैलिटी में हैं, I will strongly recommended आप किचन में आ जाइए। तो किचन में आपको कलिनरी में जब स्किल्ड आप कलिनरी में जब आप स्किल्ड सीखेंगे, सो आपका स्किल्ड किस लेवल का आप सीखते हैं उस पर फिर डिपेंड होता है। सो कलिनरी में भी बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, जैसे आप सबको पता है आपका हमारा इटालियन होता है, continental, then there is Thai, Indian, tandoor. Indian में भी दो सेक्शन हो जाते हैं, तंदूर एंड करी। सो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस होते हैं। मैं अभी सबको पता ही है, एलिब्रेट नहीं करूँगा एक एक करके। सो गाइज़, इंडिया में अगर जो लोग काम कर रहे हैं, मुझे लगता है उनको इंडियन फूड थोड़ा बहुत सीखना चाहिए, क्योंकि बाहर आने के बाद अगर आप किसी बड़ी कंट्री के लिए ट्राई करना चाहते हो, for example Canada, Australia, German, France, अगर यहाँ पे आपको इंडियन फूड आता है तो इन कंट्रीज़ में आपके लिए बहुत ज़्यादा स्कोप है rather than continental, Thai and Chinese. अगर आप इंडिया में काम करना चाहते हैं, अराउंड गल्फ़ कंट्रीज़ काम करना चाहते हैं, तो आप कॉन्टिनेंटल फूड सीखें, क्योंकि यहाँ पे स्पेशली कॉन्टिनेंटल फूड के लिए भी बाहर से ही लोगों को हायर करते हैं, इटालियन फूड के लिए इटालियंस को हायर करते हैं। सो यहाँ पे समहाउ कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटीज़ बन जाती हैं। अगर आप इंडिया में हो, अच्छा कॉन्टिनेंटल आता है तो ऑफकोर्स आप इंडिया में अच्छे से अच्छे होटल में काम कर सकते हैं and you can get the good salary package and आपका अच्छा रेपुटेशन के साथ आप काम कर सकते हो। बट the thing is आप कहाँ से काम सीखते हो ये भी एक मैटर करता है। सो गाइज़, ये आपके लिए क्लियर होना चाहिए अभी कि अगर आपको अब्रोड में बड़ी कंट्रीज़ में ट्राई कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा, इन कंट्रीज़ के लिए आप इंडियन फूड ज़रूर सीखें। पहला चीज़, कहीं पे भी आप जाते हो किचन में कोई भी मिस्टेक होती है, कोई भी चीज़ नहीं आती है, तो you accept your mistake and of course you will learn the things.
सो ये था गाइज़, ये छोटी छोटी चीज़ें आपको समझनी है। एंड वीडियो को सबसे पहली बात, वीडियो को पूरा देखो। अगर वीडियो आपने पूरा नहीं देखा तो आप अभी तक आपके समझ में कुछ आया नहीं है गाइज, है ना। सो वीडियो को सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो दोस्तों के साथ जिनको भी नीड्स है नॉलेज का। And thank you very much for watching this video guys, bye bye.